दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में नई गाइडलाइन जारी, इन दुकानों को रोज खोलने का आदेश। जी हां, बिहार में कोरोना के घटते ग्राफ के बीच बिहार सरकार ने लॉकडाउन को एक सप्ताह के लिए बढ़ाने का बड़ा फैसला लिया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद सोमवार को ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है कि अगले सात दिनों के लिए लॉकडाउन को बढ़ाया जा रहा है, यानी अब बिहार में आठ जून तक लॉकडाउन लागू रहेगा। सरकार की ओर से इस बार लॉकडाउन में आम लोगों को काफी रियायत दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में दो जून से सभी तरह की दुकानें एक दिन के बीच कर सुबह छह से दो बजे तक खुलेगी। कौन से समूह की दुकानें किस दिन खुलेगी यह जिले के डीएम तय करेंगे, लेकिन कुछ ऐसी दुकानें हैं जो रोज खोली जा सकती है। सरकार की ओर से जारी नई गाइडलाइन के मुताबिक फल, सब्जी, खाद्य सामग्री, मांस, मछली, दूध, पीडीएस, उर्वरक, बीज, कीटनाशक और कृषि यंत्र की दुकानें रोज सुबह छह बजे से दोपहर दो बजे तक खोली जा सकती है। फल और सब्जी की दुकानें को लेकर संबंधित जिले के जिलाधिकारी स्केटर करेंगे, यानी कि इन दुकानों का फैलाव किया जा सकेगा ताकि एक ही जगह पर ज्यादा भीड़ न एकत्रित हो, सही तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन हो सके। इस दौरान गाइडलाइन का पालन किया जाना अनिवार्य है। इस दौरान पुलिस बलों को भी निगरानी रहेगी। शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अब एक समय निर्धारित किया गया है। नई गाइडलाइन के मुताबिक सरकारी दफ्तर में पच्चीस फीसदी कर्मी उपस्थित हो सकेंगे, वहीं प्राइवेट कार्यालय अभी बंद ही रहेंगे। अगली बड़ी खबर, पटना में लॉकडाउन में खुलेगी सभी दुकानें, फल सब्जी की दुकान को लेकर डीएम ने बनाया नियम। जी हां, पटना डीएम चंद्रशेखर सिंह ने बताया कि नए प्रतिबंध के नियमों के साथ 2 जून से 8 जून तक लॉकडाउन लागू किया गया है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन चार के दौरान सभी प्रकार की दुकानें खुली रहेगी। एक प्रकार की दुकानें एक दिन और दूसरे प्रकार की दुकानें दूसरे दिन खुलेंगी। लोगों का व्यवसाय चलता रहे और संक्रमण न फैले इसका ध्यान रखा जाएगा। साथ ही उन्होंने लॉकडाउन चार के संबंध में यह भी बताया कि मार्केट में लोगों की भीड़ ज्यादा देखी जाती है, इसी को देखते हुए यह फैसला लिया गया है कि पुरानी जगह से सब्जी मंडियों को नई जगह पर शिफ्ट किया जाएगा। वहीं होलसेल और रिटेलर का मार्केट भी अलग अलग होगा। डीएम ने कहा कि लॉकडाउन के दौरान आवागमन पर प्रतिबंधित पहले की तरह ही रहेगा। निजी वाहनों की परिचालन पूरी तरह से प्रबंधित है, लेकिन जरूरी कार्यों के लिए ई पास जारी किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सड़क दुर्घटना में घायल होने वालों को अस्पताल पहुंचाने पर इनाम देगी सरकार। जी हां, बिहार सरकार सड़क दुर्घटना में घायल होने वाले लोगों की जान बचाने के लिए नई पहल करने जा रही है। सरकार ने यह तय किया है कि दुर्घटना में घायल होने वालों को अगर कोई व्यक्ति अस्पताल तक ले जाता है तो उसे पाँच हजार रुपये का पुरस्कार दिया जाएगा। बिहार सरकार के परिवहन विभाग ने ये प्रस्ताव तैयार कर चुका है। जल्द ही इस प्रस्ताव को कैबिनेट में भेजकर औपचारिक फैसला लिया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, बिहार में सभी एफिलिएटेड कॉलेज बनेंगे ऑटोनॉमियस इंस्टीट्यूट, नए कॉलेजों को अब नहीं मिलेगा एफिलिएशन। जी हाँ, प्रदेश में अब अगले पंद्रह साल तक किसी भी नए कॉलेज को संबद्धता नहीं दी जाएगी, यहां तक कि पुराने कॉलेज की संबद्धता का नवीनीकरण भी नहीं होगा। इस संबंध में शिक्षा विभाग एक अहम निर्णय लेने जा रहा है। दरअसल नई शिक्षा नीति के तहत विश्वविद्यालयों को संबद्धता देने का अधिकार खत्म किया जा रहा है। नई शिक्षा नीति के तहत अब प्रत्येक संबद्धता प्राप्त कॉलेज स्वायत्त संस्थान के रूप में काम करेगा। अगली बड़ी खबर, अब देश में कहीं भी एक कॉल पर बुक कर सकेंगे टीकाकरण के लिए अपॉइंटमेंट।
मेंट
स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने राष्ट्रीय हेल्पलाइन संख्या 1075 नंबर जारी किया है, जिस पर देश में कहीं भी टीकाकरण के लिए आवेदन किया जा सकता है। उससे उन लोगों को सहायता मिलेगी जो इंटरनेट का प्रयोग नहीं करते हैं। ग्रामीण भारत में टीकाकरण के आवेदन के बारे में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण प्रौद्योगिकी के प्रमुख आर एस शर्मा ने कहा कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रणाली समावेशी है, हमने 1075 कॉल सेंटर खोले हैं जहां कोई भी कॉल और अपॉइंटमेंट बुक कर सकता है। ग्रामीण क्षेत्रों में टीकाकरण के लिए स्लॉट बुक करने के लिए हमारे साथ भागीदारी करने वाले सभी सामान्य सेवा केंद्र काम करेंगे। बड़ी खबर, बिहार के बच्चों पर आई आफत, नई बीमारी एमईएससी के शिकार बनने लगे हैं बिहार के मासूम, अब तक सात की पहचान। जी हां, घातक बीमारी कोरोना के कारण अब बच्चों पर नई आफत आई है।
जान।
ब्लैक, व्हाइट और येलो फंगस के बाद बच्चों में नई बीमारी फैलने लगी है। डॉक्टरों ने इसकी पहचान एम I S C यानी कि multi system inflammatory syndrome in children के तौर पर की गई है। बिहार में इस नई बीमारी ने दस्तक दे दी है। पटना में अब तक सात बच्चों में यह लक्षण पाया जा चुका है। पटना के अस्पताल में अब तक इस बीमारी से ग्रसित सात बच्चे भर्ती हो चुके हैं। डॉक्टर बता रहे हैं कि इस बीमारी के शिकार वे बच्चे हो रहे हैं जो कोरोना की दूसरी लहर के दौरान संक्रमित हुए या फिर उनके परिवार के दूसरे लोग कोरोना से संक्रमित हुए।
हैं।
साथ ही आपके जानकारी के लिए बता दें कि इस बीमारी का शिकार बनने का खतरा 12 साल तक की उम्र वाले बच्चों में सबसे ज्यादा होता है। हालांकि 18 साल तक के बच्चों को ये बीमारी हो सकती है। अगली बड़ी खबर, बिहार कोरोना से ग्रामीण डाक सेवकों की मौत पर परिजनों को मिलेगा 10 लाख मुआवजा, डाक विभाग ने लिया अहम फैसला। जी हाँ, कोरोना के चलते कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। कई ग्रामीण डाक सेवकों की कोरोना संक्रमण से मौत हो गई है। ऐसे में डाक विभाग ने अहम फैसला लिया है कि कोविड 19 से निधन हुए ग्रामीण डाक सेवकों को 10 लाख रुपए का मुआवजा मिलेगा। इस संबंध में भागलपुर प्रधान डाकघर के पोस्ट मास्टर सुनील कुमार सुमन ने बताया कि डाक निदेशालय के निर्देश की जानकारी मिली है, लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन प्राप्त नहीं हुआ है। मुआवजा संबंधित नोटिफिकेशन प्राप्त होने पर परिजनों की ओर से आवेदन आने पर मुआवजा राशि मिलेगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना। पिछले 24 घंटे में मिले मात्र 1113 नए मरीज, कुल एक्टिव केस पहुंचा 16,235। जी हां, बिहार में अब कोरोना धीरे धीरे दम तोड़ने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में बिहार में 1113 कोरोना के नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर 16,235 तक पहुंच गया है। हालांकि राजधानी पटना में सबसे ज्यादा केस एक मिले हैं और आपको बता दें कि बिहार का रिकवरी दर संतानवे प्रतिशत से अधिक हो चुका है। अगली बड़ी खबर, बिहार में खत्म हो गया यास चक्रवर्ती तूफान का असर, अब 13 जून को मानसून की एंट्री। जी हां, बिहार में यास चक्रवर्ती तूफान का असर अब खत्म हो गया है। लगभग तीन से चार दिनों तक बिहार में यास चक्रवर्ती तूफान सक्रिय रहा और इसके कारण सूबे के लगभग हर जिले में बारिश भी हुई। लेकिन अब चक्रवर्ती तूफान का असर खत्म होने के बाद तापमान एक बार फिर से ऊपर जाने लगा है। बारिश के बाद नमी की मात्रा काफी बढ़ गई है। अब बिहार में मानसून का इंतजार शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक तेरह जून को बिहार में मानसून की एंट्री हो जाएगी। मानसून पूर्णिया के रास्ते बिहार में प्रवेश करेगा। दूसरी तरफ बिहार में नदियों के बढ़ते जलस्तर से गहराने लगा है संकट। जाने कोसी, बागमती, गंडक नदी ने किस तरह बदला रूप। जी हां, तूफान के कारण बिहार में बारिश ने जोरदार तरीके से दस्तक दी है। वहीं मानसून के आगमन से पहले ही सूबे की नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी अब आम लोगों के लिए चिंता का कारण बन चुकी है। गंडक, कोसी, बागमती नदी के बढ़ते जलस्तर ने लोगों को संकट में डाल दिया है। कई अन्य नदियों के जलस्तर बढ़ने से भी परेशानी बढ़ गई है। साथ ही बिहार में दरभंगा, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, सहरसा, मधुबनी, सुपौल समेत कई जिलों के लोग नदियों के बढ़ते जलस्तर से प्रभावित हो चुके हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार के आठ जिलों में 10 से कम नए संक्रमित, 130 प्रखंडों में कोरोना के मामले नगण्य। जी हां, बिहार के 130 प्रखंडों में कोरोना के नए संक्रमित नहीं मिल रहे हैं। इन प्रखंडों में एहतियात के तौर पर जांच की नियमित प्रक्रिया जारी है। वहीं छह जिलों में दो दिनों से 10 से कम संक्रमित मिल रहे हैं, जबकि कभी अत्यधिक संक्रमण के मामले वाले नौ जिलों में तेजी से संक्रमितों की संख्या कमी हो रही है। बिहार के नौ जिलों में पहले जहां 300 से 500 संक्रमित औसतन प्रतिदिन मिल रहे थे, वहां अब नए संक्रमित कम मिल रहे हैं। इन जिलों में पटना, बेगूसराय, औरंगाबाद, भागलपुर, पूर्वी चंपारण, सारण, मधुबनी, पूर्णिया और मुजफ्फरपुर शामिल है। राज्य के अड़तीस में आठ जिले अब कोरोना से मुक्ति के कगार पर पहुंच चुके हैं। इनमें अरवल, औरंगाबाद, बांका, भोजपुर, बक्सर, जहानाबाद, कैमूर और शेखपुरा शामिल है। इनमें औरंगाबाद और जहानाबाद को छोड़ दे तो बाकी छह जिलों में 30 और 31 मई को 10 से भी कम नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में फंस गया शिक्षक बहाली का मामला, सरकार और ब्लाइंड फेडरेशन आमने सामने, तीन जून को अगली सुनवाई।
जी
बिहार में शिक्षक बहाली का मामला फंसता ही नजर आ रहा है। अभ्यर्थियों को अभी भी और लंबा इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि बिहार सरकार और नेशनल फेडरेशन ऑफ ब्लाइंड मामला सुलझ नहीं रहा है। पटना हाईकोर्ट में सोमवार को भी सुनवाई में कोर्ट किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंची है। उच्च न्यायालय ने कहा कि इस मामले पर अगली सुनवाई तीन जून को यानी अब परसों होगी। शिक्षक बहाली मामले पर कोर्ट में न तो बिहार सरकार और न ही नेशनल फेडरेशन ऑफ ब्लाइंड पीछे हटने को तैयार है। दरअसल ब्लाइंड फेडरेशन के वकील एस के रंगुटा ने कहा था कि अब दिव्यांग के लिए सही तरीके से वैकेंसी नहीं निकाली गई तो इससे अभ्यर्थी अप्लाई भी नहीं कर सके हैं, इसीलिए दिव्यांग अभ्यर्थियों से पंद्रह दिनों के अंदर फिर से नोटिफाई करके आवेदन मांगा जाए। इस पर बिहार सरकार ने अपना पक्ष रखा और कोर्ट को बताया कि सरकार फेडरेशन की मांग पर तैयार नहीं है। अगली बड़ी खबर, साइकिल गर्ल ज्योति के पिता का निधन, लंबे समय से थे बीमार, गांव में मातम का माहौल। जी हाँ, कोरोना काल में अपने बीमार पिता को गुरुग्राम से दरभंगा लाने वाले साइकिल गर्ल ज्योति के पिता मोहन पासवान का निधन हो गया। वे लंबे समय से बीमार थे। पिता की मौत से ज्योति काफी सदमे में है। इस घटना की खबर मिलते ही ग्रामीण इस दुख की घड़ी में ज्योति को सांत्वना देने पहुंच रहे हैं। गौरतलब है कि कोरोना की पहली लहर में ज्योति अपने बीमार पिता को साइकिल पर बिठाकर गुरुग्राम से दरभंगा पहुंची थी। आठ दिनों में 1200 किलोमीटर की दूरी तय कर साइकिल गर्ल ज्योति दरभंगा स्थित अपने गांव सिरहोली पहुंची थी।
आप
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीमार पिता को साइकिल पर बिठाकर घर लाने की बात जब मीडिया में आई तब उस वक्त ज्योति काफी सुर्खियों में रही। उसे साइकिल गर्ल के नाम से लोग जानने लगे। ज्योति के इस जज्बे को लोगों ने खूब तारीफ भी की थी।
को
आज ज्योति के पिता मोहन पासवान के निधन से पूरे गांव में मातम का माहौल है। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं पर आज हो सकता है बड़ा ऐलान। जी हाँ, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षाओं को रद्द करने या आयोजित करने पर आज एक जून 2021 को बड़ा ऐलान हो सकता है। सीबीएसई और council for the Indian school certificate examination की कक्षा बारहवीं की परीक्षा को रद्द किए जाने की लगातार मांग की जा रही है। इसी बीच बारहवीं परीक्षाओं को लेकर एक जून यानी कि मंगलवार को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और सीबीएसई की ओर से अपना आखिरी फैसला सुनाया जा सकता है। सीबीएसई ने अप्रैल में कोरोना संकट को देखते हुए एक जून 2021 तक परीक्षाएं स्थगित रखने का ऐलान किया था। ऐसे में देखना होगा कि अब एक जून को सीबीएसई परीक्षा को लेकर आगे क्या रणनीति सामने रखता है। और अंत की बड़ी खबर, पीएसपीसीएल में छब्बीस सौ बत्तीस क्लर्क, जेई और लाइनमैन समेत कई पदों पर भर्ती।
जी
Punjab state power corporation limited ने क्लर्क, जूनियर इंजीनियर और लाइनमैन समेत विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कल यानी इकतीस मई 2021 से शुरू कर दिए हैं। इन पदों के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 20 जून 2021 है। वहीं ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा कराने की अंतिम तिथि दो जुलाई है। पीएसपीसीएल के इस भर्ती विज्ञापन में कुल छब्बीस रिक्तियों को भरा जाना है। इनमें अठारह रिक्तियां रेवेन्यू अकाउंट, पाँच सौ उनचास क्लर्क, पचहत्तर जूनियर इंजीनियर और 170 असिस्टेंट लाइनमैन, 290 असिस्टेंट सब स्टेशन ऑडेंट के लिए है। साथ ही आवेदन शुल्क की बात करें तो दिव्यांग और एससी को छोड़कर बाकी के लिए नौ सौ रुपये रखे गए हैं और दिव्यांग और एससी के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये शुल्क रखा गया है। ऑनलाइन आवेदन के लिए आप पीएसपीसीएल के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि 8 जून तक बढ़ाए गए लॉकडाउन में और किसमें छूट मिलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।